ये इंटरनेट पर काफी वायरल दो लड़कियां जो ट्विन सिस्टर है। फिर बच्चा लोग आपने धूम मूवी आई थी, लेकिन वहां पर आमिर खान का डबल रोल दिखाया गया है, तो वो आप मूवी में समझ लीजिए या रियलिटी में समझ लीजिए, हम देखेंगे तो एग्जैक्टली दोनों एक दूसरे जैसा ही लगेंगे, ये दोनों या ये दोनों। मतलब देखिए कि इन दोनों की आप आंखें देख लीजिए, बाल देख लीजिए, राइट, उनका स्माइल देख लीजिए, या इन दोनों का कोई भी फेस, कान का स्टाइल देख लीजिए आमिर खान का। तो hello students, welcome to creative chemistry. तो बच्चा लोग जो electron के अरेंजमेंट के बारे में हम जो टॉपिक्स पढ़ रहे हैं उसमें हम लोगों ने एक आउफबाउ का कंसेप्ट हम लोगों ने पढ़ा, रेडी। वहां पर हमको सिर्फ ये पता चला कि electron किस सीक्वेंस में orbitals में अरेंज होते हैं, लेकिन कैसे, मतलब कि orbitals के अंदर भी बाय पार्ट्स है ना, सब orbitals, मतलब कहा जाए तो यार P X, P Y, P Z, वहां पर electrons कैसे अरेंज होते, वो सारी चीजें अभी हम डिस्कस करेंगे पॉली एंड उसके बाद हुंड का जो कंसेप्ट है वहां पर। तो Pauli's exclusion principle, यहां पर पॉली ने टेक्स्ट बुक में जो मैं बताया हुआ है वो क्या बताया, number of electrons to be filled in various orbitals, जो वेरियस orbitals में electrons जो फिल अप होने वाले is restricted by Pauli's exclusion principle. अच्छा, तो भाई पॉली ने क्या बताया, तो according to this principle no two electrons in atom can have the same set of four quantum number. जो फोर quantum number से उनका कोई एक सेट रहता है N, L, M L and S. तो किसी भी electron का ये जो फोर quantum number का जो सेट रहता है वो सेम नहीं रहता है। मतलब in other words only two electrons may exist in the same orbitals and these electrons must have the opposite spin. अब ये क्या कहते हैं, थोड़ा ऊपर का सेंटेंस समझाता हूं, फिर नीचे आते, फिर एक बढ़िया से क्रिएटिव एग्जांपल से समझेंगे, परफेक्टली आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए, no two electrons in atom, मतलब कि किसी भी एटम में कोई भी आप electron ले लो, समझ लीजिए कि किसी एटम में 50 electron है, तो 50 में से कोई भी दो electrons ऐसे नहीं होंगे जिनके चारों के चारों, मतलब कि और फोर quantum numbers जो भी है वो सारे सेम रहेंगे। मतलब कि ऐसे एग्जांपल कि बच्चा लोग, आप लोगों ने मेरा quantum number वाला वीडियो देखा होगा, वहां पर मैंने आपको बताया था कि उसको एक एग्जांपल के साथ मैंने कनेक्ट किया था कि quantum number मतलब कि समझ लीजिए कि एक आधार कार्ड नंबर, हम जो इंडिया में रहते हैं उनका एक आधार नंबर रहता है बच्चा लोग, तो इतने सारा मतलब इतना सारा पॉपुलेशन है, तो सभी का जो आधार कार्ड नंबर कहा जाए या यूनिक आईडी कहा जाए तो वो सभी का क्या रहता है, डिफरेंट रहता है। किसी भी दो बंदे का आधार कार्ड का number exactly perfectly word to word letter to letter same, कभी नंबर टू नंबर सेम नहीं होता है। कुछ ना कुछ सभी समझ लीजिए कि डिजिट सेम है, लेकिन कोई एक भी डिजिट तो ऐसा होगा कि वहां पर उससे वो डिफर हो जाए।
राइट, समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? उसके बाद ये क्यों लिखा है इन्होंने, वो धीरे धीरे आपको समझाते हैं। पहले एक एग्जांपल से समझते हैं कि यार सारी चीजें परफेक्टली सब कुछ सेम होते हुए भी कुछ कोई एक चीज तो ऐसी होगी जो भगवान ने, समझ लीजिए कि आपने बहुत सारे इस तरह के ट्विंस वाले एग्जाम्पल हम लोगों ने देखे हैं। ये इंटरनेट पर काफी वायरल दो लड़कियां जो ट्विन सिस्टर है, यानी इनका नाम शायद कुछ चिंकी मिंकी या पिंकी ऐसा कुछ है, एग्जैक्टली मुझे नेम नहीं पता है, लेकिन देखिए एक ये एग्जाम्पल है। फिर बच्चा लोग आपने धूम मूवी आई थी, वहां पर धूम टू शायद, आई थिंक धूम टू या थ्री एग्जैक्टली पता नहीं है, लेकिन वहां पर आमिर खान का डबल रोल दिखाया गया है। तो वो आप मूवी में समझ लीजिए या रियलिटी में समझ लीजिए, हम देखेंगे तो एग्जैक्टली दोनों एक दूसरे जैसा ही लगेंगे, ये दोनों या ये दोनों। मतलब देखिए कि इन दोनों की आप आंखें देख लीजिए, बाल देख लीजिए, राइट, उनका स्माइल देख लीजिए, या इन दोनों का कोई भी फेस, कान का स्टाइल देख लीजिए आमिर खान का, तो दोनों एग्जैक्टली सेम टू सेम है, राइट। दोनों बहनों को भगवान ने एग्जैक्टली सेम बनाया, लेकिन कुछ कोई एक चीज, बहुत सारी चीजें, मतलब ऐसा तो सिर्फ मैं कहता हूं एक चीज, लेकिन भगवान ने बहुत सारी छोटी छोटी ऐसी चीजें दो पर्सन में ऐसे बनाई होती है कि एग्जैक्टली भगवान ने किसी भी दो बंदे को एग्जैक्टली सेम नहीं बनाया है, कोई ना कोई चीज तो डिफरेंट होगी। समझिए कि इन दोनों बहनों का परफेक्टली बॉडी मेजरमेंट किया जाए, सारी चीजें एग्जैक्टली सेम होगी, लेकिन अंदर से भाई नेचर तो डिफरेंट हो सकता है, राइट। किसी को ये पसंद है तो उसको ये पसंद है, मतलब बहुत सारी चीजें ऐसी होती है फिजिकल या साइकोलॉजिकल या और किसी भी तरह से कि उन दोनों में डिफरेंस तो भगवान ने बनाया है, मतलब बनाया है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जो हमने आउफबाउ ने, सॉरी पौली ने जो ये सेंटेंस दिया है, no two electrons in atom can have the same set of four quantum number, वहां पर दो सेम हो सकते हैं, तीन सेम हो सकते हैं, लेकिन चौथा तो बदलेगा, मतलब बदलेगा। मतलब कि समझ लीजिए कि दोनों का एन का वैल्यू, एल का वैल्यू, एम एल का वैल्यू सब कुछ सेम है, लेकिन लास्ट में एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज अरेंज होता है भाई, एक इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज होता है। यस, हाँ भाई वो बात याद आ गई। देखिए थोड़ा परफेक्टली एक केमिस्ट्री के एग्जांपल समझते हैं। ये सेंटेंस मैंने आगे वाले रेफरेंस के लिए यहां पर रिपीट किया। कार्बन का बच्चा लोग मैंने आपको यहां पर एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख कर दिया हुआ है। कार्बन का number six, one S two, two S two, two P X one, two P Y one, two P Z zero. वहां पर स्पेसिफिकली मैंने रेड, ग्रीन, ऑरेंज कलर लेकर जो टू एस हमारा है, तो टू एस में जो दो इलेक्ट्रॉन है थर्ड एंड फोर्थ में, उन दोनों के लिए देखिए टू एस दोनों के लिए एन का वैल्यू सेम रहेगा भाई। फिर दोनों के लिए एल का वैल्यू तो जीरो रहता है, एम एल का भी वैल्यू जीरो, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन हमारा क्लॉकवाइज, एक इलेक्ट्रॉन भाई एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा।
एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज। तो लास्ट में तो देखिए ये डिफरेंट हो गया या नहीं हो गया? Yes, N L M L सभी चीजें सेम, लेकिन लास्ट में ये अलग हो गया। दूसरा एक एग्जांपल भी देख ले, टू पी एक्स वन में, टू पी वाई वन में, तो दोनों के लिए एन का वैल्यू सेम, भाई ये भी टू ये भी टू, दोनों पी पी है, तो मतलब समझ लीजिए कि एक के लिए पी का वैल्यू वन, सॉरी एल का वैल्यू तो दोनों के लिए सेम, लेकिन एक एक्स है एक वाई है एक जेड है, तो यार एक्स वाई जेड के लिए जीरो वन माइनस वन, मतलब कि ऐसा फिक्स नहीं होता है कि भाई पी एक्स एक्स के लिए ऑलवेज माइनस वन, वाई के लिए ऑलवेज जीरो, नहीं, बट समझाने के लिए मैंने आप यहां पर लिखा है कि एम एल का वैल्यू तो दोनों का क्या रहेगा डिफरेंट, किसी के लिए जीरो है तो किसी के लिए माइनस वन, राइट, इन तीनों में से तो कोई एक तो प्लस वन होगा। एंड लास्ट में हाँ ये फिर सेम आया, तो देखिए यहां पर टू टू सेम आ गया, फिर एल का वैल्यू भी सेम आ गया, समझ लीजिए दोनों इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज ही घूम रहे हैं क्योंकि सिंगल सिंगल है तो वो भी सेम आ गया, लेकिन चेंज कहां पर आ गया एम एल में। मतलब कि किसी भी एटम में कोई भी इलेक्ट्रॉन देख लीजिए, चारों के चारों quantum numbers कभी भी सेम नहीं होते। ये पॉली ने बहुत ही बारीकी से देखा तब उनको उनके ऑब्जर्वेशन में ये चीज आई। चलिए अभी आगे क्या बताते हैं, इससे हमें क्या भाई बेनिफिट हुआ, तो we can calculate the capacity of electron to be present in any subshell. मतलब कि ये पता चल गया कि किसी भी सेल में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज। तो भाई एस orbital तो सिर्फ एक ही रहता है, राइट। पी के थ्री पॉसिबल है, कौन कौन से भाई, पी कलर चेंज कर लेते भाई, पी का एक P X, P Y, P Z and सभी में दो दो इलेक्ट्रॉन। तो यहां पर देखा जाए तो यहां पर कितने दो, यहां पर two plus two plus two is equal to six electron. मतलब कि पी की कैपेसिटी कितनी है बच्चा लोग, सिक्स इलेक्ट्रॉन। मतलब कि वहां पर अगर कहीं पर लिखा है टू पी तो मैक्सिमम पी में कितने इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे, सिक्स, एक्स में दो, वाई में दो एंड जेड में दो। उसी तरह से डी के बच्चा लोग एम एल के वैल्यू कितने थे, फाइव। आपको याद होगा कि डी के लिए जो वैल्यू था वो minus two, minus one, zero, plus one, plus two. हाँ ये माइनस वन माइनस जीरो या sorry minus two minus one zero plus one plus two, इनका D X Y Y Z के साथ कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, लेकिन मैंने आपको समझाने के लिए यहां पर लिखा है कि भाई हमको पता है डी orbital के लिए एल का वैल्यू बच्चा लोग टू है, तो एम एल का जो वैल्यू है माइनस एल से स्टार्ट होकर प्लस एल, मतलब माइनस टू से स्टार्ट करके प्लस टू, फाइव है, सभी में दो दो, तो डी की कैपेसिटी कितनी है बच्चा लोग, यहां पर लिखा है कैपेसिटी तो कितनी है भाई दस। उसी तरह से एफ का, तो एफ के लिए भाई एल का वैल्यू बच्चा लोग कितना है थ्री, तो it is ranging from minus three to minus two minus one zero plus one plus two and finally last plus three तक, मतलब टोटल सेवन, तो सेवन टू जा 14। तो इससे हमें कैपेसिटी पता चलती है भाई। अच्छा, उसके बाद एक सेंटेंस टेक्स्ट बुक में बड़े अक्षरों में बोल्ड फॉन्ट में लिखा हुआ है, क्या लिखा है? Maximum number of electrons in this shell with the principal quantum number n is equal to 2n square. मतलब कि समझ लीजिए कि n is equal to 2 है तो उसमें s and p दोनों प्रेजेंट है, n is equal to 3 है तो वहां पर s p d तीन प्रेजेंट है, लेकिन सभी में electrons हम कंप्लीटली भर देते हैं तो उस n is equal to 3 या 2 या 4 की कैपेसिटी कितनी रहती है, वहां पर 2n square जितने electrons होते हैं। कैसे देखिए, मैंने पूरा कैलकुलेशन आपको यहां पर समझाया हुआ है। ये पूरा टेबल हमारे टेक्स्ट बुक में नहीं है, लेकिन समझने के लिए मैंने पूरा टेबल आपके लिए रेडी किया है। देखिए ऐसे एग्जांपल के मैं n is equal to 2 से स्टार्ट करता हूं तो वहां पर s and p दो ही प्रेजेंट है। मैंने आपको पहले quantum number में याद करवाया हुआ है कि भाई आपको कैसे याद रखना है। फर्स्ट स्टैंडर्ड में एक डिवीजन, सेकंड स्टैंडर्ड में दो division, S and P, third standard में एस पी डी, मतलब कि जो भी एन का वैल्यू है उतने वहां पर डिवीजन, मतलब कि एस पी डी एफ वो रहेंगे। तो देखिए n is equal to 2, तो एस एक, पी के कितने orbitals तीन, ये electrons नहीं है orbitals है, तो टोटल नंबर ऑफ orbitals कितने हुए एन स्क्वायर, मतलब 4। n is equal to 2, तो नंबर ऑफ orbitals 4 हो गए, मतलब कि एन स्क्वायर। हाँ भाई, सभी में दो दो electron, तो 2 इंटू फोर मतलब कि टू एन स्क्वायर टोटल हुआ 8। तो अगर मुझे वहां पर पूछते हैं कि नंबर ऑफ orbitals, तो एन स्क्वायर से नंबर ऑफ electrons, तो उसे 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, सभी में दो दो electron, that's why two n square, right. तो देखिए n is equal to 3 में भाई एस अवेलेबल है, पी अवेलेबल है, डी अवेलेबल है। एस में एक ही orbital रहता है अंदर, पी में p x y, p y and p z तीन, उसी तरह से डी में कितने अवेलेबल है 5, तो 3 प्लस फाइव प्लस 1 हुआ 9। तो अगर 3 का हम स्क्वायर करते हैं तो वैल्यू क्या बनती है 9, उसे 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 18, मतलब कि n is equal to 3 में जो 3s, 3p, 3d सभी को मिलाकर अगर हम electrons का टोटल करेंगे तो कितना होता है 18। तो इस सेंटेंस से आपको परफेक्टली समझ में आ जाएगा, इस टेबल से भी आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे ये टू एन स्क्वायर होता है। तो छोटा सा पौली का कंसेप्ट है ये, लेकिन उससे मैं पता क्या चला, पौली से जो दो बातें उससे वहां से निकल के आई। पहला कि किसी भी दो electrons का 4 quantum number का वैल्यू कभी भी सेम नहीं होता है। दूसरी बात यहां से यह पता चली कि भाई हर orbital की कितनी कैपेसिटी है, सभी में सिर्फ दो electrons वो अकोमोडेट करता है, मतलब कि 2 2 2 2 2 सभी में आएंगे। तो वहां से एस में कितने, पी में कितने, डी में कितने, एफ में कितने, वो पता चला। एंड फाइनली ये जो सेंटेंस था वहां से हमें ये पता चला कि अगर n is equal to 3 है तो उसकी 18 electron की रखने की कैपेसिटी है, राइट बच्चा लोग। तो यार ये कंसेप्ट वीडियो एक बार दो बार रिपीट कर करके देखिए, परफेक्टली कंसेप्ट आप रिवाइज कीजिए, अच्छे से अच्छे मार्क्स लेकर आइए।